ऐसी दादी सबको मिले नहीं दादी? तो दादी का प्यार भी कुछ अलग ही होता है। तो उसको देख के ना एकदम से अपना जो बचपन है वो याद आ गया, क्योंकि हम भी ना ऐसे ही चीनी में खाते थे। और कई लोग कमेंट में बोल रहे हैं कि हम आपसे कांटेक्ट कैसे करें। आज सुबह सुबह चाची का खतरनाक वाला एक्सीडेंट भी हो गया वाला। तो अभी झूलते झूलते अपने बापूजी भी घर पहुंच चुके हैं दिहाड़ी से।
Hello guys, hello guys, hello guys.
Hello दोस्तों नमस्कार, क्या हालचाल। मैं हूं प्रमोद रावत और आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में एक नए शानदार ब्लॉग के साथ। दोस्तों आज के ब्लॉग की शुरुआत सुबह के 11 बजे अपनी छत से हो रही है और ब्लॉग की शुरुआत करते ही आज आपको सबसे पहले हमारी लीला घस्यारी चाची जी के दर्शन स्क्रीन पे हो रहे होंगे, क्योंकि हमारी छत के पीछे जो चाची का खेत है, सगड़ा है, चाची उसमें आज काम कर रही है। सुबह सुबह वो भी क्या करने का, घास निकालने का। चाची देहरादून गई तो चाची के जो खेत हैं वो सब बंजर टाइप के पड़ गए थे, घास जम गया था उसमें, तो चाची उसी को यहाँ पर सफाई करने पे लगी हुई है। और आलू भी निकल रहे हैं खेत से, किधर?
आलू देख उधर देखो, उधर देख कितना बड़ा
और चाची बोल रही है उधर देख, बोल उधर बहुत बड़े बड़े आलू निकाले हैं। तो चलो चाची के खेत में कूदते हैं और चाची के खेत में क्या क्या हो रहा है वो बताते हैं। सबसे पहले ये मुझे नजर आया है, ये क्या है चाची?
बड़ा आलू
है जे ये क्या है?
यार राई है ना, देख राई का भी कितना बड़ा है।
तो चाची की जो राई है उसका देखो पौधा कितना बड़ा हो गया है।
पालक,
अब पालक तो है ही नहीं ना, कहाँ है पालक?
पालक नहीं उधर निकाल दे वो पड़ अरे कहाँ रखा मैंने ये?
है कहाँ सीधा कहाँ रखा भूल गए? तो चाची ने कहीं पालक रखा था, वह चाची भूल गई कि मैंने रखा कहाँ पालक। अब ढूंढ, अब ढूंढ रही है।
ये है ना, इतने इतने देख ये है इतना पेट है पालक का यार।
<laughs> इतना पालक आज निकला है, बोला आज ढेपली बनेगी। हाँ।
अरे इतना तो तुम्हारा तो फोन भी नहीं है।
<laughs> और चाची ब-, बात कर रही थी बड़े बड़े आलू निकले, तो आप देख सकते हैं ये वाले आलू निकले हैं यहाँ पर बड़े बड़े, और इन पे छोटे नए आलू भी आ गए इन पे।
हाँ, वो देखो आलू अरे अरे सब्जी तो आलू अब हो गया।
हाँ और दिखा रही है वहाँ भी निकले हैं वाल। आज की सब्जी तैयार। आप ढेपली बनाओगे कि आलू की थिचवाड़ी बनाओगे?
ना आलू के चटनी तो तब बनाएंगे, आधे प्लेट बनाएंगे,
हाँ ढेपली बनाएंगे। ओ आ, कौन बनाएगा?
बनाएंगे बड़े क्या
बूढ़े जी बनाएंगे। तुम नहीं बनाते हो खाना? तुम खाना नहीं बनाते हो?
ना यार, खाना तो नहीं बनाता ही
ए हे। और आज सुबह सुबह चाची का खतरनाक वाला एक्सीडेंट भी हो गया वाला। तो चाची पट्टी पुट्टी कर रही है और पट्टी देखो किससे कर रही है, <laughs> प्लास्टिक जी को जो पॉलिथीन होती है उससे पट्टी कर रही है।
है प्लास्टिक के।
तो ऐसे ऐसे हमारे पहाड़ों में क्या जुगाड़ किए जाते हैं वो मैं आपको बताता रहता हूँ।
और क्या
एक्सीडेंट खतरनाक था कि छोटा मोटा था?
खतरनाक था यार।
खतरनाक था।
हाँ
ए हे, खतरनाक एक्सीडेंट में आदमी काम कहाँ करता है तो।
चौक से बाहर बाहर निकल गया था मैं खेत से।
<laughs> अच्छा, चौक से सीधे बाहर निकल के खेत में चले गया था।
हाँ खेत में चले गया था,
ए बाल बाल बचे तब।
बाल बाल बचे तो गुन्ना तो फोड़ दिया मैंने।
हाँ। ए हे, गुंडा भी फूट रखा है, मुझे लगा खाली उंगली पे लग रखी है।
हाँ हाँ, उठ भी फाट गए।
हाँ। तो ये वाला खेत तो चाची का है, ये मैंने अभी आपको बताया, बहुत सारी हमने बातचीत भी की। और इसी के ठीक बगल में मैं आपको दिखाऊं तो ये भी मैंने आपको कई बार बताया है, ये वाला हमारा खेत है और इसमें और इसमें काफ़ी अंतर है। नहीं चाची, तुम्हारा खेत सूखा सूखा पड़ गया और हमारा खेत बिल्कुल हरा हरा हो रखा है। हाँ, तो हमने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लगा रखी है। आप देखिए यहाँ पर तो धनिया है ही, उस साइड लहसुन है और यहाँ पर अभी आलू भी लगाएंगे और साथ साथ में माँ ने यहाँ पर कुछ मटर भी लगाई हुई है। तो ये देखिए मटर के पौधे भी आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो बढ़िया लगता है ना जब ऐसा हरा भरा, लेकिन चाची घर में थी नहीं तो इस प्रकार का चाची का खेत हो गया है। और अभी हमारे घर पे आए हैं गोलू महाराज, वो भी कुछ खाते खाते चबाते चबाते। क्या खा रहा है?
रोटी।
कौन सी रोटी?
कोदे की।
कोदे की रोटी। और किस में खा रहा है?
चीनी में।
चीनी में। तो इसको देख के ना एकदम से अपना जो बचपन है वो याद आ गया, क्योंकि हम भी ना ऐसे ही चीनी में खाते थे, क्योंकि जो सब्जी सब्जी होती थी उसमें सब मिर्च हमको लगती थी और फट से चीनी निकालते थे, उसमें थोड़ा पानी मिलाते। तो नहीं मिलाया पानी है, ऐसे ही किया तूने भी? तो आज की जनरेशन भी ऐसी चीज़ें खा रही है तो अच्छा लग रहा है, क्योंकि इसी में असली बचपन है। क्यों जो और लगे रहते हैं, कोई सॉस में खाते हैं, कोई कुछ में खाते हैं, उसमें मज़ा नहीं है बोल नहीं, असली मज़ा यही है आह, चीनी में। अपने गोलू महाराज तो यहाँ पर मस्त चीनी में रोटी खा रहे हैं, लेकिन इसको देखो यार, देवो ये कपड़े धो के आ रही है ठंडे ठंडे पानी से।
मुंह भी तो धोया, मजा आ रहा था कसम।
<laughs> मजा आ रहा था कसम से। अब मुंह धोने के बाद भी काली भूतनी जैसी लग रही है ना। तो वो गाना, वो गाना नहीं है एक, वो गाना गोरी चिट्ठी किसने बोला, वो वाला गाना नहीं है, कौन सा गोलू?
मैं तो गोरी चिट्टी हूँ।
भूतनी जैसी मैं
ओ कीड़ी पाउडरा गसनी खिले
ना, वो वाली लाइन बोलना, भूतनी जैसी वाली।
हाथ की चूड़ी का पल बिन पुरु सिंगार मैं नीलाल कसम तुम खाओ पहले था बोल मैं तुम ओ पुतनी जैसे।
भूतनी जैसी
<laughs> अब भूतनी जैसी है तो इसीलिए बोल रहा था मैं।
अच्छी तुम हो गए भूत जैसे।
तूने तो
मैं तो हूँ ही भूतनी जैसी।
चुड़ैल।
<laughs> और ये बोला चुड़ैल, जो कोदे की रोटी है उसको खा के थोड़ा जान आ गई शरीर में, नहीं तो आवाज ही नहीं निकल रही थी। नहीं है, भूख लगी थी, अब हो गए टनाटन, पक्की बात।
भूतनी जैसी मैं बन।
क्या रोटी
इसके लिए भी छोड़ी रोटी तूने
हैं?
हैं? अब तू किसमें खाएगी?
हम तो पिनाओ बना रखे थे, उसमें खाएंगे मजा।
ये पिंडालू में खाएगी वाला, इसने तो खाली चीनी में खाई। पिंडालू क्यों नहीं खाया तूने? हैं? ये कुछ नहीं बोला आज यार, उहूं कर रहा है खाली उहूं।
ये थोरू है।
ए भैंसो, ए भैंसो, ए बोटो।
ए थोरू, ए थोरू, ए थोरू, ए ब्रो
<laughs> भाई साहब और इसमें लड़ाई चल गई और बचपन में ऐसी लड़ाई होती थी, हम ऐसे ही बोलते थे किसी को, तू बोटू है, तू भैंसू है, तू गोणी है, तू बानर है, तू खच्चर है, तू गधा है, आ तू थोलू है।
ये गधा है ये तो गधा है ये तो
तो अभी खेतों से और गौशाला का काम निपटा के माँ घर पहुँच चुकी है और घर पहुँचते ही देखिए लमलेट हो गई है। तो जो ये बना हुआ है ठुमड़ी, थकान लग गई।
थकान लगी है। पड़ा हुए घुन पर।
तो
जानबूझ के लेट आ रहे हैं घर।
माँ को चाय पिलाते हैं और साथ साथ में ना आजकल कुछ दिनों से माँ के, अरे हेलो गाइस नहीं हेलो अब बोल तब फिर बोल।
हेलो गाइस ने का हेलो गाइस
हेलो गाइस तो मैं ये बोल रहा था कि माँ के घुटनों में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है, बल माँ मतलब ज़्यादा चल उठ पा नहीं रही है। तो इसीलिए आप लोगों को अगर कोई डॉक्टर डॉक्टर है जो जानते हैं कि क्या हो सकता है घुटनों में, क्योंकि माँ ने बहुत टेस्ट कराए, देहरादून भी चली गई थी, लेकिन वहाँ से भी कुछ रिजल्ट नहीं आया है और घुटनों में लगातार दर्द बढ़ता जा रहा है। तो कैसा दर्द हो रहा है?
बहुत ज़्यादा।
मतलब कैसा वाला, क्या लग रहा है तुमको, हड्डी में हो रहा है या मांसपेशियों में?
वहाँ हड्डी में भी है नसों में भी है।
और कई लोग कमेंट में बोल रहे हैं कि हम आपसे कांटेक्ट कैसे करें, तो मैंने इंस्टा आईडी अपनी दे रखी है। हर वीडियो की शुरुआत में भी जब मैं शुरुआत करता हूं तो वहाँ पर आती है और अभी भी आपको साइड स्क्रीन पे शो हो रही होगी, तो वहाँ पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो मैं सभी के मैसेज देखता हूँ और मतलब कई के रिप्लाई इसलिए भी नहीं कर पाता हूँ क्योंकि कोई बोलता है हमें सपोर्ट कीजिए, ये कीजिए, वो कीजिए, तो सपोर्ट सपोर्ट करने से कुछ नहीं होता है, बल्कि मेहनत करने से ही सब कुछ होता है। तो अगर कोई काम की चीज़ रहती है तो मैं हर किसी का रिप्लाई करता हूँ। और बहुत टाइम पहले मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर भी दे रखा था, तो वहाँ पर भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ से मैं आपको अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूँगा और आपको जो भी बात करनी है आप मुझसे बात कर सकते हैं। और अपने भाई साहब कुछ बोल रहे थे जब मैं यहाँ पर पहुँची थी, अब बोलो,
हम नहीं बोल रहे अब।
अब नहीं बोल रहे?
मैं ये कह रहा था लेट आ रहे हैं जानबूझ के कि बात ना बनाना पड़े हैं।
जी लेट।
हाँ उस टाइम कर दिया तूने काम पूरा जानबूझ के।
जल्दी जल्दी कर रहा हूँ मैं हाँ, हाँ। मैं जल्दी जल्दी निपटा रही हूँ कि जल्दी जल्दी मैं सोचा अभी ग्यारह बज रहे होगे तो उतना ही तो होगा कितने होगा टाइम?
ग्यारह बज रही है अब हैं?
बारह बज गए।
हाँ?
चल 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 आया से चल।
और जी बहुत आवाज़ निकल रही आज है। एक दिन खाना बनाने के लिए हैं, <laughs> एक दिन खाना बनाने के लिए क्या मिला कि देखो कैसे गुस्सा आ रहे हैं वहाँ।
ढूंगे से कपाल फोड़ूँगा तेरा भाग जा यहाँ से। चले हाँ लेट में आ रहे जानबूझ के घर आ रहे हैं लेट में।
तो अभी झूलते झूलते अपने बापूजी भी घर पहुंच चुके हैं दिहाड़ी से।
बोलो राइस।
हेलो गाइस, सामर्थ्य नहीं आ रही हेलो गाइस बोलने की।
अरे कहाँ है यार ताकत है?
और आते ही तुमको थोड़ा लड़ाई कराते हैं तुम्हारे आपस में, हैं?
ठीक है कराओ। हाँ।
माँ बोल रही है कि अब थोड़ा ऊंचा हो गया बल, हैं?
तो तोड़ो ना इसको फिर। थोड़ा थोड़ा तोड़ दो।
हैं?
अब ना अब ऐसा
ऊंचा तो हो गया जब काम नहीं आता तो क्यों करते रहते हो खाली?
ना ना अब ऐसे रखने पड़ेगा यहाँ खोट ऐसे खोटा नीचे नहीं पहुंच रहा है ऐसे
खाली खराब करते रहते हैं।
अच्छा बैठने में उसके नीचे भी अपने एक वो ठुमड़ी लगानी है छोटी वाली, है जी?
बैठने में।
यहाँ ग्रेटिंग करो ना पूरा नीचे।
हाँ। तो आपसी बहस करने के बाद हमको थोड़ा भूख लग गई है तो उसके बाद हम आ चुके हैं खाना खाने के लिए और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आज खाने में है मिक्स दाल भात और उसके साथ माल्टे और बनाने वाले कौन हैं?
हाँ।
वो हमारे भाई साहब हैं।
क्या स्वादिष्ट हो रहा है।
कैसा हो रहा बाबा?
बहुत बढ़िया। हाँ हाँ।
मज़ा आ गया यार भाई।
सही में हो रहा है?
आनंद।
हम्म अच्छा हो रहा।
हैं? ऐसी काली दाल मैं पहली बार देख रहा हूँ।
आनंद।
होती है ऐसी दाल?
अबे काला बदला है वो।
पहले लो करके बता दिया तो।
अच्छा। माँ भी भाई साहब का सपोर्ट कर रही है।
बेइज्जती करने का मौका नहीं छोड़ना है।
इसमें जो है ना आयरन मिलता आयरन।
हैं?
ओके ठीक है ठीक।
मिला हुआ।
चलो ठीक है।
वो लोहा लोहा चबा दो।
<laughs> लो अच्छा बात हो।
ज़्यादा मिलेगा।
तो चलो बहस बहुत हो गई है अभी खाने में फोकस करते हैं नहीं तो पूरी वीडियो ऐसी में जाएगी आज। दोस्तों अभी शाम के तीन बज रहे हैं और खाना खाने के बाद जो मौसम ने करवट बदली है ना वो भी देखने लायक है क्योंकि जब दिन में हम खाना खा रहे थे उस टाइम मौसम जो है वो बिल्कुल साफ़ था धूप लगी हुई थी। लेकिन अभी आप देखिए आसमान में काले बादल छा गए हैं और जो बारिश है हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है इसीलिए मुझे घर से झटपट से भागना पड़ा है क्योंकि मुझे जाना है अभी गौशाला की साइड वहाँ पर माँ ने सरसों काट के रखा है बल तो वो कहीं भीग ना जाए ख़राब ना हो जाए इसीलिए वो सरसों की गड्डी मुझे लेके आनी है। तो भागे भागे चलते हैं और ज़िंदगी के असली मज़े तो यही ले रहा है यहाँ पर रॉकी और रॉकी का मालिक दूसरा कुत्ता। तो जो सरसों की मैं बात कर रहा था वो सरसों की गड्डी यहाँ पर रखी हुई है काट के। और दीदी बोली पानी का डब्बा भी लेके जावल। सुबह से कितनी बार ऊपर चक्कर मारे। लेके आई इसको इसको लेके आती। भारी था ये। और यहाँ देखो यार दिए वो। माँ भी यार की तब भी बर्तन धुला रहे हैं इससे। हद है यार। तो फटाफट जो गड्डी थी सरसों की वो मैंने उठा ली है और इसको घर लेके जाना है और फिर भी बहुत काम है। अगर बारिश तेज आती है तो उसके बाद तो हालत ख़राब होने वाली है। तो चलो भागे भागे एक बार घर चलते हैं फिर आगे काम देखते हैं क्या करना है। तो अभी सरसों लेके जैसे ही मैं घर पहुंचा तो माँ ने चाय बना रखी थी तो मैं चाय पीता हूँ और माँ अभी उसको संभालने का काम कर रही है। वो जो तिरपाल है उससे ढकाएगी नहीं तो गीला होकर ख़राब हो सकता है। बस।
खराब तो नहीं हो तो पर तो खाना है।
क्या?
यहाँ कोथला कहाँ
अच्छा और माँ बोल रही है ख़राब तो नहीं होता लेकिन बल जो चिड़िया हैं वो सारे दाने उठा लेती है। तो अभी फटाफट चाय पीने के बाद भागे भागे मैं आ चुका हूँ गौशाला पर। और यहाँ देखिए हमारी चमक छल्लो लेटी हुई है उधर हीरा मोती है। और अभी ये न्यार भी अंदर रखना है लेकिन न्यार रखने से पहले ना ये जो गोबर का कंडा है वो नीचे खेतों तक पहुँचाना है बल। तो फटाफट इसको क्या करते हैं पीठ पे लगाते हैं और निकलते हैं।
तो गोबर की कंडी को मैंने इस खेत में यहाँ पर डाल दिया है और पिछले कुछ दिनों से माँ गोबर ला रही होगी तो माँ भी यहीं पे डाल रही है। और जो गोबर की कंडी मैं लेके आया हूँ, गोबर तो यहाँ पर डाल दिया, लेकिन कंडी को बल यहीं रखना है, क्योंकि माँ को इसी साइड घास के लिए आना है तो माँ ने बोला वहीं छोड़ देना बल। तो चलो अब खाली हाथ ऊपर की ओर गाँव की ओर निकलते हैं। तो अपनी माँ चल पड़ी है घास के लिए नीचे वाले खेतों में, जहाँ पर मैंने अभी गोबर डाला है और मैं पहुँचा हूँ वहाँ पर, जहाँ पर गणेश लोगों की मकान बन रही है और अपने नाना जी और बापू जी लगे हैं दिहाड़ी पे, काम पे। और यहाँ दिखाऊँ मैं तो यहाँ पर मालकिन साहब हमारी चाची लगी हुई है पत्थर तोड़ने पे, रोड़ी फोड़ने पे और मालिक साहब हमको भी कुछ काम दे रहे हैं यहाँ। क्या चाहिए हथौड़? तो हथौड़ी देनी है बोल। ले जी। और यहाँ देखिए अनुष्का बेचारी को ड्यूटी लगा रखी है। घर में इन्होंने कभी रोड़ी फोड़ी होगी तो वो यहाँ तक सारनी है। और घर के नवाब हमारी तरह कामचोर गणेश महाराज बस भटक ही रहे देखो। और यहाँ देखिए बीच रास्ते पे आज हमको फिर दादी मिली है और दादी यहाँ पर अखरोट फोड़ने की तमाम कोशिश कर रही है और कोशिश दादी की सफल हो गई है और दादी मेरे को दे रही है। ऐसी दादी सबको मिले नहीं दादी? तो दादी का प्यार भी कुछ अलग ही होता है। तो चलो फटाफट इसको खाते हैं। और दादी दांत तो है नहीं दादी चबाया जा रहा है, है? ए, ऐसे करके चबाना पड़ता है बस। <laughs> आइए हंस रही है। जब तू तू जाएगी ना इतने बुढ़ापे पे तो तेरा तो आधा दांत भी नहीं बचेगा। ए उम्र क्या तेरी? सतासी? हैं? कितनी है पिचासी? वो दादी बोल रही है मेरे को सौ वर्ष हो गए बल क्या सतासी बोल रहा है बल काली। तो घूम फिर के मैं भी आ चुका हूँ अपनी गौशाला पर और यहाँ पर भाई साहब भी पहुँचे हुए हैं जो कि अपने मवेशियों को यहाँ पर पिला रहे हैं पानी। और यहाँ की ओर मैं दिखाऊँ तो अपने भोटू महाराज भी खेत में पहुँचे हुए हैं यहाँ पर सगोड़े में। और भोटू तो घास खाता ही है तो अभी भी घास की तलाश में ही वहाँ खेत में जा रखा है। और आपको जो ये पीले पीले फूल नज़र आ रहे हैं ना तो ये लग रहे हैं सरसों की तरह, लेकिन ये सरसों के फूल नहीं हैं, बल्कि ये हैं राई के फूल। और सरसों और जो राई है ना, वो लगभग एक ही प्रजाति है, उनके बीज अगर कहीं पे मुझे नज़र आएँगे तो मैं आपको दिखाऊँगा। तो एक ही जैसे नज़र आते हैं, लेकिन थोड़ा टेस्ट में दोनों का अलग अलग होता है, है?
कृषि विशेषज्ञ। आज हमारे बीच पहुँचे हैं कृषि विशेषज्ञ।
और भाई साहब बोल रहे हैं हमारे बीच कृषि विशेषज्ञ पहुँचे हुए हैं बल।
श्री प्रमोद सिंह Rawat. Hello guys hello guys hello guys hello guys hello guys.
Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys.
कितना प्यारा लग रहा है ना इसके मुंह से। हेलो गाइस। और अभी मैं उसी खेत में आ चुका हूँ जहाँ पर कुछ टाइम पहले मैंने गोबर डाला था और अभी यहाँ पर अपनी माँ सरसों निकाल रही है और मेरे साथ साथ यहाँ पर गणेश और सामने भोटू महाराज भी पहुँचे हुए हैं। तो सरसों की जो पोटली है वो माँ ने बांध ली है, इसको अब रखते हैं सर में और निकलते हैं घर में। और माँ अभी नहीं आएगी, माँ लेके आएगी बल घास। तो अभी सरसों की जो पोटली है उसको लेके मैं घर पहुंच चुका हूं और अभी जो मौसम है वो बहुत तगड़ा वाला डरावना हो गया है। और बापूजी भी दिहाड़ी से घर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर चाय का सेवन कर रहे हैं।
हेलो भाई।
और हमारे भोटू महाराज भी पहुंच चुके हैं घर और एक महाराज हमारे घर के यहाँ पर लगे हुए हैं।